उत्तर प्रदेश में एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी ने डंका बजाया है, पूर्ण बहुमत की सरकार बनी है उत्तर प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी की। ये कहा जा रहा था समाजवादी पार्टी और अन्य पार्टियों की तरफ से कि भारतीय जनता पार्टी का 2022 में सुपड़ा साफ होगा, लेकिन जनता ने फुल मेजॉरिटी दी है। इस समय हमारे साथ ज़्यादा बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के ज्वाइनिंग कमेटी के अध्यक्ष लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी मौजूद हैं, जिन्होंने उत्तर प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के लिए बड़े पैमाने पर ज्वाइनिंग कराई है, बड़े नेताओं को ज्वाइनिंग कराई है, जो मुख्य विपक्षी दल था उनके परिवार में सेंध लगाई है। वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस की जो तीन गर्ल थी जिनको एक बड़ा मुद्दा कांग्रेस ने बनाया था, उनको भी भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कराई है। सर, क्या लग रहा है, माहौल तो पूरी तरह से बदल गया?
भारतीय जनता पार्टी को जनता ने आशीर्वाद दिया है, हम जनता के प्रति आभार व्यक्त करते हैं। हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व आदरणीय मोदी जी, आदरणीय नड्डा जी, आदरणीय Amit Shah जी के परिश्रम की पराकाष्ठा, हमारे प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंह जी ने भी अपने परिश्रम की पराकाष्ठा की, इसमें कोई दो राय नहीं है। और कुल मिलाकर जनता ने हमारे द्वारा किए गए अच्छे, योगी जी की सरकार के द्वारा किए गए काम को स्वीकार किया है। आदरणीय योगी जी ने भी शायद सर्वाधिक रैली करने का रिकॉर्ड बनाया है। जनता ने उनको एक भगवा वेशधारी संत के रूप में राजनेता स्वीकार किया है। और बुलडोजर बाबा, अपराधियों के खिलाफ किस आक्रामक तेवर से काम किया जाता है और आम जनता को शांतिपूर्ण जीवन व्यतीत करने की परिस्थिति पैदा की जाती है, इसका उदाहरण प्रस्तुत किया योगी आदित्यनाथ जी ने, इसको जनता ने स्वीकारा है।
क्या लग रहा है जिस तरह से विपक्षी पार्टी एक तरह से माहौल बना रही थी कि भारतीय जनता पार्टी के प्रति उत्तर प्रदेश में एंटी इनकम्बेंसी है, लेकिन जिस तरह से एग्जिट पोल आए, एग्जिट पोल के बाद ईवीएम को लेकर कई तरह के सवाल उठाए गए। ये कहा गया कि जो प्रशासन है वो सहयोग नहीं कर रहा है, प्रशासन और भारतीय जनता पार्टी की मिली भगत है। क्या अब जवाब ईवीएम जैसे जैसे खुले वो दूसरी तरफ हो गए?
नहीं, ईवीएम का विषय तो इन्होंने गलत उठाया और इनकी हताशा, निराशा और बौखलाहट का प्रतीक है ईवीएम का विषय उठाना। कारण यह है कि 2012 में जब चुनाव जीते तब ईवीएम नहीं, 2017 में जब चुनाव हारे तो ईवीएम का विषय उठाया इन्होंने। और उस वक्त भारत निर्वाचन आयोग ने कमेटी गठित करके टेक्निकल एक्सपर्ट्स बुलाए ईवीएम के और एक हफ्ते का समय दिया इन राजनीतिक दलों को कि आप अपने टेक्निकल एक्सपर्ट लेकर आओ और ईवीएम कैसे हैक की जा सकती, कैसे तोड़ी जा सकती, इसको बताओ। इनमें से एक दल नहीं गया वहां पर, ना सपाई गए, ना बसपाई गए, ना कांग्रेसी गए। इसलिए ये केवल इनका हार के का पहले ठीकरा ईवीएम पे फोड़ दो, ये अपनी हताशा, निराशा और बौखलाहट का इनकी परिचायक है। मैं एक बात और कहना चाहता हूँ, ईवीएम तीन प्रकार की होती है। एक ईवीएम ट्रेनिंग के लिए होती है हर विधानसभा क्षेत्र में, एक रिजर्व में होती है और एक उसके लिए होती है, क्या नाम, चुनाव के लिए। सबके नंबर, तीनों प्रकार की ईवीएम के नंबर विधानसभा प्रत्याशी के कार्यालय को मिलते हैं। अगर कोई ईवीएम मिली है तो नंबर मिलान करके देखो ना, जिले से बाहर की तो नहीं है।
और अगर ये नहीं कर रहे हो तो इसका मतलब ये है चोर की दाढ़ी में तिनका है, अपनी हार को छिपाने का ये माध्यम है।
लड़की हूँ लड़ सकती हूँ, महिलाओं के साथ अत्याचार उत्तर प्रदेश में हो रहे हैं, वो हाथरस भी गई, उन्नाव भी गई, सोनभद्र भी गई। क्या कारण रहा कि कांग्रेस उतना अच्छा प्रदर्शन उत्तर प्रदेश में नहीं कर पाई?
दो चार घटनाओं को छोड़ दीजिए, ओवरऑल उत्तर प्रदेश में घर से निकलने वाली बहन और बेटी माँ रात को सुरक्षित अपने घर आ रही थी। ये माहौल पैदा किया योगी आदित्यनाथ जी ने, जनता ने उसको स्वीकार किया। दो चार घटनाओं पर बहन प्रियंका गांधी वाड्रा जी के चीखने को कोई स्वीकार नहीं किया।
क्या माना जाए, महंगाई का मुद्दा फीका पड़ गया उत्तर प्रदेश में?
निश्चित तौर पर कोरोना जैसी वैश्विक महामारी के बाद समूचे विश्व में महंगाई है, उसके तुलनात्मक देश में महंगाई का प्रतिशत बहुत कम है, इसलिए जनता ने महंगाई को कोई आधार नहीं माना।
धन्यवाद बातचीत करने के लिए। आप थे उत्तर प्रदेश ज्वाइनिंग कमेटी के अध्यक्ष लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि उत्तर प्रदेश की क्लीन छवि के नेता योगी आदित्यनाथ के नेतृत्व में उत्तर प्रदेश में एक बार फिर भारतीय जनता पार्टी का कमल खिला हुआ है और आने वाले समय में उत्तर प्रदेश में जो जाति की एक राजनीति का एक हवा बनाया जाता है वो भी कहीं ना कहीं खत्म होगा। कैमरा पर्सन सौरभ के साथ अंकित श्रीवास्तव, ANB news, Lucknow.